गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल DS classes पे। आज की वीडियो आप सब लोगों के लिए बहुत खास होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे application for sick leave. हाँ, application for sick leave कैसे लिखें और क्या लिखें जो अच्छा और प्रभावी हो। और ये application इतना इम्पॉर्टेंट है कि आप लोग देख सकते हैं कि ये क्लास सिक्स, सेवन, एट, नाइन और टेंथ के बोर्ड एग्जाम में भी पूछा जाता है। तो आप लोग अपना मॉडल पेपर उठाकर देख सकते हैं कि क्लास टेंथ के बोर्ड एग्जाम में कई बार ये application पूछा गया है प्रीवियस ईयर में। तो ये वीडियो आप सभी लोग बहुत ध्यान से देखें क्योंकि इसमें हमने बहुत ही अच्छे तरीके से और शॉर्ट और इजी application बताया है कि आप एक शॉर्ट, इजी और प्रभावशाली application कैसे लिख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले देखते हैं क्या हमें लिखना होता है। तो सबसे पहले लिखना होता है टू द principal, फिर स्कूल नेम यानी आप जिस विद्यालय में पढ़ते हो उसका नाम यहाँ पे लिखना है। फिर प्लेस नेम, प्लेस नेम का मतलब जहाँ पे आपका विद्यालय है। जैसे मान लीजिए आपने लिख दिया D A V inter college, जैसे क्या लिख दिया D A V inter college लिख दिया। और इसके बाद में स्थान में क्या लिखेंगे, तो जैसे कानपुर लिख दिया, क्या लिख दिया कानपुर। तो ये चीज़ें यहाँ पे लिखनी है। अब आगे आगे सब लोग application जब लिखते हैं तो ये चीज़ ज़रूर लिखें application में, सब्जेक्ट। तो सब्जेक्ट है application for sick leave. अब आगे आगे जब लिखना हम शुरू करते हैं तो हम लोग मोस्टली ऐसे लिख देते हैं सर, लेकिन नहीं, ऐसे अगर लिखें रिस्पेक्टेड सर या मैडम, यानी यदि आपके principal क्या जेंट्स में है तो सर लिखेंगे, लेडीज में है तो मैडम लिखेंगे। तो रिस्पेक्टेड सर या madam, most respectfully I beg to say that I have been suffering from fever since last night, so I am unable to attend the college, therefore kindly grant me leave for two days. हमने यहाँ पे टू डेज लिखा है और आपके पेपर में जितने डेज का नाम लिखना हो, two days, three days, four days, five days, seven days, तो वहाँ पे संख्या बढ़ा लेना। अब उसके नीचे क्या लिख देते हैं, thank you. और अंत में सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो भी लिखना ना भूलें, वो क्या है, इधर बाएं साइड में डेट लिखें और इधर पे योर्स ओबेडिएंटली, क्या लिखें, योर्स ओबेडिएंटली में अपना नाम, फिर अपने क्लास और सेक्शन का नाम, फिर रोल नंबर। और ये छः सात आठ नौ में तो आप लिख देंगे अपना नाम और क्लास का नाम और सेक्शन और रोल नंबर। जब आपको यूपी बोर्ड एग्जाम में आए लिखने को, तो यूपी बोर्ड एग्जाम में कैसे लिखेंगे, नाम के स्थान पे एक्स वाई और जेड लिख देंगे। सेक्शन आप क्लास और सेक्शन डाल देंगे, जैसे टेंथ ए या जो भी चलता है आपके वो, और रोल नंबर आप कुछ भी नहीं डालेंगे। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा? यदि वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यूट्यूब चैनल DS classes को सब्सक्राइब कीजिए। और सब्सक्राइब करने के बाद आने वाले बेल आइकन को दबाइए, जिससे हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमारा ये application आप लोगों को कैसा लगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।